Hello everyone, welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हिमाचल पुलिस सब इंस्पेक्टर की वैकेंसीज़ के बारे में। और ये वैकेंसीज़ भी 2018 के बाद नहीं हुई हैं, काफ़ी वेट हो रहा था इन वैकेंसीज़ का और इसके लिए एक आरटीआई भी लगाई गई थी और HPSSC में वो आरटीआई लगाई गई थी। तो HPSSC ने अपने रिप्लाई में बताया है कि पुलिस डिपार्टमेंट की तरफ से हमारे पास फ़िलहाल के लिए अभी तक कोई वैकेंसीज से रिलेटेड जो लेटर आए और मतलब इनका लेटर जाता है जैसे डिपार्टमेंट की तरफ, तो उसकी कोई भी मतलब वैकेंसीज हमारे पास नहीं आई हुई है। तो उससे क्लियर ये हो गया था कि सब इंस्पेक्टर की वैकेंसीज अगर नेक्स्ट नोटिफिकेशन, अगर नेक्स्ट एडवर्टाइजमेंट आती है तो उसमें हमें देखने को नहीं मिलेगी। लेकिन अभी एक अच्छी गुड न्यूज़ है आपके लिए। अब जो हो सकता है कि अगर आपको इलेक्शन से पहले अगर HPSSC Hamirpur की एक नई एडवर्टाइजमेंट देखने को मिलती है तो उसमें आपको सब इंस्पेक्टर की वैकेंसीज देखने को मिल जाएंगी। अभी तक ये वैकेंसी जो है वो सरकार की तरफ से इनको भरने की अभी अनुमति नहीं मिली है, लेकिन अब ये जा चुकी हैं, प्रपोजल इनका जा चुका है, तो अगर ये अप्रूव हो जाती हैं तो बहुत जल्दी फिर आपको वैकेंसीज देखने को मिल जाएंगी। तो चलिए बात कर लेते हैं कि कितनी वैकेंसीज हैं और किस तरह से इसका क्राइटेरिया रहने वाला है। तो अगर हम सब इंस्पेक्टर वैकेंसीज़ की बात करें तो इसमें जो Direct Recruitment होती है टेस्ट के थ्रू वो होती है फोर्टी परसेंट और प्रमोशन के थ्रू होती है सिक्सटी परसेंट, ठीक है। इकतीस दिसंबर 2021 तक एक सौ इकतीस जो पोस्टें रहती हैं वो वेकेंट थी एसआई की पुलिस डिपार्टमेंट में। और अगर हम 2022 की बात करें तो प्रमोशन और रिटायरमेंट जो इस साल होने वाली है उनको मिला के जो है वो इकतीस दिसंबर 2022 तक जो है वो 184 वैकेंसीज हो जाएंगी। तो फिर यहाँ पे आपके मन में ये डाउट आ सकता है कि अगर हम इकतीस दिसंबर 2022 की बात कर रहे हैं तो ये वैकेंसी जो है तो अभी तो इस साल तो नहीं आने वाली, नहीं, ऐसा नहीं है। इसमें से 184 में से जो Direct Recruitment मतलब टेस्ट के थ्रू फिल होनी है उनका प्रपोजल जा चुका है और वो वैकेंसीज हैं 74 पोस्टें जो है वो Direct Recruitment के थ्रू फिल होंगी और 110 जो है वो प्रमोशन के थ्रू फिल होने वाली हैं। और जो रिक्रूटिंग एजेंसी रहती है एसआई के टेस्ट के लिए वो Himachal Pradesh staff selection commission Hamirpur इस एग्ज़ाम को कंडक्ट करवाता है। और बाकी ये सारी डिटेल थी। अब तो देखने वाली बात होगी कि कितने जल्दी इनको अप्रूवल मिलता है और उसके बाद इनका जो जैसे लेटर रहता है डिपार्टमेंट की तरफ से वो HPSSC के पास पहुंचता है। अब तो HPSSC के पास ये भी नहीं है कि आपको एक साल में दो या तीन एडवर्टाइजमेंट निकालनी है। सरकार ने इनको अलाउ कर दिया है कि जब भी आपके पास एडवर्टाइजमेंट्स पहुंचती हैं तो आप उनको निकाल सकते हो, चाहे आपके पास दस number of category of post ही पहुंचती हैं। इनको ज़्यादा वेट नहीं करना पड़ता कि आपके पास तीस या चालीस पोस्ट कोड होने चाहिए उसके बाद ही आप उनको एडवर्टाइज़ कर सकते हो। ये इस तरह का ये रूल हटा दिया गया है। अब देखते हैं कि कितनी जल्दी नई वैकेंसीज आती हैं। और रही बात एक नई एडवर्टाइजमेंट की, तो मेरे हिसाब से तो एक नई एडवर्टाइजमेंट आनी चाहिए, क्योंकि टीचिंग साइड में एजुकेशन डिपार्टमेंट में बहुत वैकेंसीज वेकेंट है और वो फिल होने भी वाली थी, लेकिन पता नहीं किस वजह से जो है वो इस एडवर्टाइजमेंट में वो वैकेंसीज को इंक्लूड नहीं करा गया है। उसमें फिजिकल एजुकेशन टीचर की भी वैकेंसी है। तो अब देखते हैं कि आयुर्वेदिक फार्मासिस्ट की वैकेंसीज भी होंगी जो डायरेक्ट टेस्ट के थ्रू फिल होंगी और ये इलेक्शन से पहले पहले फिल होनी चाहिए क्योंकि बैच वाइज भर्ती जो है वो स्टार्ट हो चुकी है, जैसे कि आयुर्वेदिक मेडिकल ऑफिसर, आयुर्वेदिक फार्मासिस्ट की। तब देखते हैं कि कितने जल्दी ये वैकेंसीज आती हैं। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो फर्दर न्यू अपडेट्स के लिए।